प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी बच्चों का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। बच्चा, आप सभी को पता है कि सुबह से ही ये पेपर का कटिंग जो है वो वायरल हो रहा है और हर जगह बच्चे लगातार, चाहे वो पेड वाला ग्रुप हो चाहे वो फ्री वाला ग्रुप हो, हर जगह ये भेज रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सर क्या आप रेलवे की तैयारी छोड़ दे क्या, अब सब खत्म हो गया, अब जाने देते हैं रेलवे की तैयारी के लिए, अब दूसरी तैयारी हम देखते हैं, वो तैयारी हम करते हैं। चलिए फिलहाल इस चीज को पहले हम लोग समझते हैं। बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी, पूरी वीडियो जरूर देखिएगा और बहुत सारी चीजें आपको यहां से समझ में आने वाली है कि क्या-क्या चीजें एक्चुअली में इंटरनली चल रहा है। तो मैं पूरा न्यूज पहले आपको पढ़ के दिखाता हूं, शायद आप सभी के पास भी ये चीजें आ गई होंगी, जिसमें ये लिखा हुआ है कि प्रयागराज समेत जहां पे आपका रेलवे का जो जोन है वो है ऑफिस, वहां पे जोनल ऑफिस, सभी आरआरबी और आरआरसी को बंद कर, बंद करने की तैयारी हो रही है। और एक नया शब्द यहां पे जुड़ रहा है जो कि आपको दिख रहा होगा एनटीए। यहां पे एक नया शब्द आपका एनटीए जुड़ रहा है। अब एनटीए क्या है वो भी चीज आपको मैं बता दूंगा कि एनटीए क्या चीज है और एनटीए आपका क्या-क्या चीज करा सकती है या क्या चीज में ये आपके पास नोटिफिकेशन आ रखा है। तो बच्चा सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो न्यूज है इसमें ये चीज कह रहा है रेलवे बोर्ड, मतलब रेलवे ये चीज कह रही है या फिर सरकार ने ये प्रस्ताव को रखा हुआ है कि वो सभी रेलवे भर्ती बोर्ड के लिए आरआरबी को और रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ के लिए आरआरसी को, मतलब इंटरनली जो एग्जाम होंगे उनको आगे प्रकोष्ठ के लिए आरआरसी के लिए, जो आरआरसी और आरआरबी दो आपके पास रेलवे को भर्ती कराने के लिए रिक्वायरमेंट जारी करते हैं, वो इसको बंद करने की तैयारी हो रहा है। और ये प्रस्ताव केंद्रीय वित्त मंत्रालय के प्रिंसिपल इकोनॉमिक एडवाइजर ने इस चीज को तैयार किया है और सरकार को ये चीज सौंपी है और सरकार इस पे कोई ना कोई आके एक्शन लेने की तैयारी कर सकती है। अब भैया अगर ये लोग पेपर नहीं कराएंगे तो अब क्या होगा, पेपर कराएगा कोई ना कोई तो कराएगा, ऐसा तो है नहीं कि ट्रेन बिना किसी चीज के चलेगी, कोई मतलब नहीं है किसी लोग का वहां पे, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर ये लोग पेपर नहीं कराएंगे तो पेपर तो कोई ना कोई तो कराएगा ही कराएगा, जिसमें ये चीज भी बताई जा रही है कि 21 आरआरबी है और 16 आरआरसी है, ये चीज पेपर नहीं कराएगी। लेकिन अब कौन पेपर कराएगा, एनटीए। एनटीए मतलब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। अब ये पेपर कराएंगे और इनके माध्यम से रेलवे में जितने भी नई रिक्रूटमेंट आएगी उस पर भर्ती होंगी। एक चीज ये बताओ बच्चा कि आपने वो कहानी सुनी है कि होता क्या था कि एक आदमी जो था वो लेके जा रहा था, वो लेके जा रहा था, क्या बोलते, बकरा लेके जा रहा था उसको काटने के लिए, है ना, थोड़ा सा वो वाला कहानी है, ना सोचेगा सर जी बकरा काटने वाली बात कर रहे हैं, तो उसको काटने के लिए जा रहा था। चार चोर होते हैं, वो कहते हैं, वो सोचते हैं कि बकरा चुराना उन्हें खाना, ये आदमी नहीं खाना चाहिए, बकरा चुराना, उसको चलो बेवकूफ बनाया जाए उस आदमी को। तो होता क्या था कि चारों चोर उसके रास्ते में, जो बकरा लेके जाता है उसके रास्ते में खड़े हो जाते हैं चारों साइड में, कहीं ना कहीं कोई इस पेड़ के पीछे, फिर कोई आधे किलोमीटर के बाद उधर खड़ा हो गया, फिर कोई कहीं उधर खड़ा हो गया। तो जब बकरा चोर बीच में, बकरा जब जो लेके जाता है तो बकरे चोर चारों साइड खड़े रहते हैं। जब बकरा वाला बीच में से जाता है आदमी, तो पहला चोर कहता है अरे ये तो कुत्ता कहाँ लेके जा रहे हो तुम, मरा कुत्ता कहाँ लेके जा रहे हो। तो जो बकरा लेके जाता है वो परेशान कि यार मैं कुत्ता लेके जा रहा हूं, तो उसको देखता है, ये तो बकरा डांट देता, कहता है कहाँ ये कुत्ता है, फिर वो आगे चल जाता है। दूसरा चोर फिर वहां खड़ा रहता है किनारे, कहता अरे ये मरा हुआ कुत्ता क्यों लेके जा रहे हो, तुम पागल हो तो नहीं हो। फिर बकरा चोर, जो बकरा लेके जाता है वो आदमी परेशान, यार ये भी कह रहा है कि ये कुत्ता है लेकिन ये तो बकरा ही है। फिर उसको भी डांट देता है कि कहाँ मैं बकरा लेके, कहाँ मैं वो लेके जा रहा, कुत्ता लेके जा रहा, बकरा ही तो लेके जा रहा हूं।
फिर आगे बढ़ता है, तीसरा आदमी मिल जाता है, वो भी चोर होता है, तीसरा जो बकरा चोर वाला रहता है, वो भी बकरे वाले आदमी से कहता है अरे ये कुत्ता कहाँ लेके जा रहे हो, ये तो मरा हुआ कुत्ता, तुम्हारे किसी काम का नहीं, इसको तो लाओ दफना दिया जाए, यहाँ कोई मतलब नहीं इस कुत्ते का। फिर ये परेशान, जो बकरा लेकर जाता आदमी अपने सर पे टांगा हुआ, सोचता है यार ये भी कह रहा है ये कुत्ता है, मैं बकरा लेके जा रहा हूँ कि कुत्ता लेके जा रहा हूँ, समझ नहीं, आदमी कंफ्यूज हो गया। फिर चौथा आदमी आगे मिलता है उसको, वो फिर यही बात कहता है ये कुत्ता कहाँ लेकर जा रहा है, इसको चलो दफनाते हैं, ये तो मर गया, कोई मतलब नहीं इसका। अब इस बकरे जो आदमी लेके जाते एकदम कंफ्यूज हो गया कि क्या ये वाकई कहीं तो कुत्ता नहीं है। वो देखता है, फेंक देता है, कहता है हाँ ये कुत्ता ही है, जाने दो। तो वही हाल इस समय रेलवे वाले बच्चों के साथ भी हो रहा। बच्चा सीबीटी वन NTPC का खत्म हो चुका है, आंसर की फाइनली लॉन्च कर दी गई है, 16 अगस्त को ही आ गई थी, 24 अगस्त तक, अगस्त तक का हमने अपने पूरा आंसर की भर दिया, जो भी ऑब्जेक्शन से सब कर दिया। रेलवे की परीक्षा जो है आपकी NTPC वन का, सीबीटी वन का रिजल्ट कभी किसी भी पल आ सकता है और ये खुद रेलवे बोर्ड कह रहा है भैया रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पे सिर्फ भरोसा करो, दुनिया भर की पेपर कटिंग वायरल होगी, कोई भी मतलब नहीं है, सिर्फ भरोसा करो। उन्होंने ये बात पहले ही कह रखी और इतने सारे जो मीटिंग्स हो रखे थे, जो हम आपको वीडियो क्लिप भी दिखाते थे, उसमें भी ये बात कही गई बच्चा कि किसी भी पल रेलवे की भर्ती की परीक्षा जो है सीबीटी वन का रिजल्ट आ सकता है और सीबीटी टू के पेपर की डेट और NTPC के जो आपका GROUP D उसके पेपर डेट जारी हो सकती है और इस पर तैयारी भी हो रही है। और अंदर अंदर, क्योंकि ऐसा तो है ना कि बहुत आसान होता है तुरंत रिजल्ट जारी कर देना, थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन रेलवे कुछ ज्यादा ही समय ले रहा है। इसके लिए बहुत सारे लोगों से बात करके हम लोग किसी तरीके से दिल्ली में प्रोटेस्ट की भी बात कर रहे हैं कि अगले दो हफ्तों, एक दो हफ्तों के अंदर प्रोटेस्ट भी करेंगे। पेपर तो होगा बच्चा, लेकिन इसमें वही बाजी मारेगा जो ज्यादा देर तक मैदान में टिका रहेगा। और मैं इस बात को कह भी रहा हूं कि अगर आप, ये बहुत बढ़िया समय है, मैंने पिछली बार जब NTPC की तैयारी करा रहा तो मैंने उस समय भी बच्चों से ये कहा था ये बहुत बढ़िया समय बच्चा, इसी समय पढ़ लो, पेपर कभी भी आ जाएगा तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा। और 28 दिसंबर को फाइनली पेपर हो गया, 1 दिसंबर को पता चला कि पेपर 28 को होगा। सोचो NTPC 1.5 करोड़ बच्चों का पेपर, 1 दिसंबर को यह पता चला कि पेपर 28 दिसंबर को होगा, सिर्फ 28 दिन का समय मिला। आपको भी सिर्फ 25 से 28 दिन का समय मिलेगा, फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा पेपर को क्वालिफाई करना। फिर वही रह जाएगा कि 55 आएंगे, 50 आएंगे, क्योंकि कर तो लोगे कुछ ना कुछ, क्योंकि पढ़ तो रहे ही रहे हो, बस चीजें रिवीजन नहीं है, चीजें रटी नहीं है। हाँ एक बात ये कह सकता बच्चा एकदम परेशानी है, लेकिन जहां ज्यादा परेशानी वहीं तो ज्यादा सक्सेस भी है। अगर पेपर लगातार होते चलते रह जाते तो मे भी आप उतना ज्यादा वो चीजें नहीं होते, सोचते यार अगले साल तो आएगा ही आएगा, जाने दो का ही करना। लेकिन उन यूपीएससी वाले से भी तो पूछो, वो तो सिलेक्शन ही उनका नहीं होता, चार चार बार तीन तीन बार सिलेक्शन है, लेकिन वो तो परेशान होते नहीं, पांचवी बार सिलेक्शन में आ जाती है उनकी रैंक, कैसे आ जाती है आखिर वो पेशेंस ही तो है, वो भी अपने अंदर लेकर आइए, पूरा रिवीजन कर डालिए बच्चा, जितना समय है सब रिवीजन कर डालिए। और हम पूरी टीम आपके साथ लगातार लगे हुए हैं। पेपर सीबीटी वन हो चुका है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि बीच में कोई दूसरी एजेंसी आ जाओ पेपर करा दे, या रिक्रूटमेंट रेलवे GROUP D का रखा कोई दूसरा करा दे। सारे पेपर होंगे, अपने समय पर होंगे, हर चीज का समय आएगा, आपका भी समय आएगा, लेकिन उस समय लाने के लिए आपको लगातार मैदान में टिकना पड़ेगा बच्चा। और ऐसा भी नहीं कि हम आपको बहुत सारी चीजें नहीं दे रहे, हमने बिल्कुल आपके लिए यहाँ पे क्या कर दिया, क्योंकि करंट अफेयर्स बच्चों को बहुत दिक्कत था, बच्चे कह रहे मैं, मैं यहाँ से करंट अफेयर्स पढ़ रहा हूँ, मैं वहां से पढ़ रहा हूँ सर, लेकिन प्रैक्टिस नहीं हो पा रही है। हमने कहा MD Classes है, फ्री में करंट अफेयर्स की प्रैक्टिस हो गया।
और आपको ऐप पे दिखा भी दिया हमने करके। डेली क्विज वाले सेक्शन में जब आप MD Classes का ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करोगे, सिर्फ ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करिएगा, नीचे लिंक भी मैं दे दूंगा। डेली क्विज वाले सेक्शन में आपको फ्री में करंट अफेयर्स की क्विज मिल रही है। दस क्वेश्चन मैं डेली देता हूं और टेलीग्राम पे भी वो क्विज शाम को कराता हूं विद रिजल्ट के साथ आपको अब मिलेगा वो। यहां अपनी तैयारी पहचानो, सुबह आप करंट अफेयर्स देख लो, हर जगह देख लो, इन दस क्वेश्चन को कर लेना बच्चा, मैं कह सकता हूं ये बेस्ट टीम बना रही है और आपको जबरदस्त करके दिखाएगी। हमने एलपी, हमने NTPC में कर दिखाया है। ये करंट अफेयर्स जरूर ज्वाइन करिए, सिर्फ आपको ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करना होगा। पासवर्ड कैसे बनाएंगे ये दिक्कत आ रही है। देखो पासवर्ड क्या होगा, क्योंकि हमने बड़ा सिक्योर ऐप रखा हुआ है। आपका नाम जैसे मान लो मेरा नाम सत्यम है तो मैं लिखूंगा सत्यम, एस कैपिटल लिख दो, बाकी A T Y A M Satyam हो गया, एट दी रेट लगा दीजिए वन टू थ्री लिख दीजिए, पासवर्ड बन गया। आपका नाम मान लीजिए राहुल, आर कैपिटल लिखिए, at the rate one two three लगा दीजिए, पासवर्ड बन गया। मतलब आपको स्पेशल कैरेक्टर और नंबर चाहिए और स्मॉल और कैपिटल चाहिए, सब हो जाएगा। पासवर्ड बना लीजिए। MD Classes Official में फ्री का बच्चा क्विज हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्विज है, अपनी रैंक को जरूर लाइए। इसके अलावा अब आपकी तैयारी तो बहुत बेहतरीन हो चुकी है। यहां पे हमने शुरू कर दिया स्कोर बूस्टर सीरीज, तीस दिन का क्रैश कोर्स, पेपर किसी भी पल आ सकता है। सोमवार से ये क्रैश कोर्स आपके लिए स्टार्ट भी हो रहा है सत्ताईस सितंबर से, जिसका ये आपके लिए यहाँ पे टाइम टेबल भी आ चुका है और क्लासेस भी शेड्यूल हो गई। जाके उसमें आप लोग लाइक कर लीजिए, सेट रिमाइंडर क्लिक भी कर लीजिएगा। नौ बजे जब मैथ्स लेकर आऊंगा मैं, बिल्कुल फ्री यूट्यूब पे जाएगी, पूरी की पूरी सिंप्लीफिकेशन की धज्जी ना उड़ा दिया तो कहना, एक घंटे में शानदार पूरा रिवीजन होने वाला होगा। फिर आपके लिए और भी कई सारी चीजें आएंगी, मतलब पूरे तीस दिन में मैं मैथ के सारे चैप्टर्स को टच करूंगा और सारे चैप्टर्स को बहुत बेहतरीन तरीके से करूंगा। अब आपको क्रैश कोर्स की जरूरत कब पड़ेगी? जब आपके पास पूरा कोर्स सही से कंप्लीट हो, तभी तो फायदा होगा। कि ऐसे थोड़ी फायदा होगा कि क्रैश कोर्स कर लिया तो पेपर क्रॉस हो गया। क्रैश कोर्स तो तब होता है तब हम चीजें सिलेबस करे होते हैं। वीओडी बैच क्यों लाया हमने? ये ऐप पर ही आपको बैच मिलेगा। स्क्रॉल करोगे, जब आपको ऐप पे स्क्रॉल करोगे ऊपर तो आपको वीओडी बैच मिलेगा, अदरवाइज पेड कोर्स के अंदर मिल जाएगा। सोचो मात्र और मात्र बच्चा दो सौ उनचास में आपको क्या क्या चीजें मिल रही हैं। सबसे पहले तो सारे कोर्सेज मिलेंगे, मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, सब सबकी क्लासेस उसमें पड़ी हुई है। आपको देख भी सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो, स्पीड भी बढ़ा सकते हो, क्वालिटी भी कम ज्यादा कर सकते हो, पीडीएफ भी डाउनलोड हो जाएंगे, उनका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। ये तो है ही। पच्चीस एक्स्ट्रा प्रैक्टिस सीट है फॉर योर प्रैक्टिस, मतलब आपकी प्रैक्टिस के लिए पच्चीस एक्स्ट्रा प्रैक्टिस सीट, और मैथ के बहुत सारे चैप्टर्स के विद कंप्लीट सोल्यूशन पीडीएफ आपको मिल रहे हैं। इससे सस्ता पूरे यूट्यूब पे मैं कह सकता हूं कि आप पूरे इंडिया में कोई सस्ता आपको इससे GROUP D का बैच नहीं दे रहा होगा। और दो सौ उनचास और कूपन कोड क्या लगाओगे? स्पेशल। और ऑलरेडी जब सीबीटी वन का रिजल्ट आंसर किया था, हमने ढाई हजार से भी ऊपर नए बच्चों को यहाँ पे ऐड करा हुआ था, और वो और भी ज्यादा बढ़ेगा जब ये रिजल्ट आएगा, क्योंकि हमारे चैनल से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने इक्यानवे इक्यानवे तक स्कोर कर रखा है। तहलका बैच कूपन कोड फोर थाउजेंड, ये भी ज्वाइन कर सकते हो बच्चा। तो एकदम परेशान मत होना, कोई कुछ भी कहे पेपर तो होगा ही होगा, चाहे कुछ हो जाए, और पेपर आप बिल्कुल क्वालिफाई करोगे, लेकिन पहले तैयारी तो मेंटेन करो। एक तैयारी मेंटेन हो जाएगी, अपने आप बेहतरीन कर ले जाओगे। फ्री क्लासेस सोमवार से, पूरा कोर्स कंप्लीट करिए वीओडी बैच से। कहां मिलेगा आपको? ये ऐप दिख रहा होगा, ऐप पे आपको वीओडी बैच में बता देता हूं कैसे कैसे क्या क्या चीजें होने वाली होती हैं।
ऐप जैसे आप डाउनलोड करते हो तो ये एसएससी जीडी दिखेगा, इसको आगे पीछे करोगे तो वीओडी दिख जाएगा, या फिर ये पेड कोर्सेज में क्लिक करोगे, थोड़ा सा स्क्रॉल नीचे देखोगे तो वीओडी बैच लिखा होगा, कूपन कोड स्पेशल लगा देना, जुड़ जाना। और आज ही ये डेली कुछ देखो आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। बच्चा बिल्कुल मत परेशान हो, बहुत लोग ऐसे होंगे जो कहेंगे नहीं बकरा नहीं कुत्ता है, लेकिन आपको पता है कि जो बकरा मानेगा वही लास्ट में जाके उसका स्वाद चखेगा, सब कुछ बेकार हो जाएगा। Thank you so much, bye bye, good night, take care, thank you so much guys.